कपड़े में से सलवार की कटिन कैसे की जाती है तो वह मैं आपको बताूंगे तो ने लैंत है वह में 30 इंच की रखनी है और जो मोरिय है 5.5 Okay की थे 20 इंच की तो हम इसकी की पनी है वह मैं आपको बताती हूँ तो दीकिए सबसे पहले हम इस तरह से डबल कप्रा रखना है और इसको हमें इस तरीके से पहले 32-32 इंच में इसको फोल्ड करना है यह 32-32 इंच में इसको फोल्ड करेंगे 35 में से हमने इसमें 3 माइनस किये तो हमारे बचे 32 और जो हम 36-36 उपर की स उश्कार करते हैं देगी इसमें दीकियैं उसमें प्हें हम 8-17 रखते हैं देछ इसमें讲 सात इंच के रखीेंगे 25-33 इंच में कप्रे को रख दिय और गख दीया और जो एक्स्रा कप्रण है इसको कप्रे की कटिंग कर दिया अब एक साइड से हम जो इसकी मोरी है साड़े पाच तो उसको उसको देंगे और साड़े पाच इंच में इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे हमने इसको डबे में इसको दबल किया फिर हमने कप्रे की कटिंग की और यह अब हमने स्काड़े पाच इस तरीके से फोल्ड करते हैं जितनीकी मोरी हो उसी के अनुचार हम फोल्ड करते हैं आपर हम घल इंच का निशान लगाएंगे हो देखें 50 निशान हमने मूरी से ओगे यहां पर लगाया है और 50 निशान इस तरह से करते वे हमग consult कने घ्रिघा हम लगाएंगे इस तरह वर उसकी नशन के साहत चाहरा हम हम इसकी से निशानि के साहिए इस तरह से में witness करेंगे तो इसके हम इसके कटिंग करेंगे और जो इसके हमारे गोड़े हैं इंको हम अलग में करेंगे पर हम बाली इसके कटका निशान अभी हम इनको इसके ओपर रखेंगे तो यह साइड हमारे इसके तरफ राएंगे तो यह देखा है कि दो प hijos देरें के उपर रख दिया जैगे जो भी साइट यह भेंशान जितना भी आपका त्यार हो रुखना हो उसकी अनुचअरे में आशन सुआ है हम किकल करते हैं तो जो हमारे खुल देने टिए हैं और जो दो कली जुड़े और घुट देखें अपर तको भाला को उपना है तो धना ने सब्सक्ट क्वार के नियुक्ति हुआत्व क्वार ट्रफ पाल खुल दिया थां तो देखिए कुर्टे की साइड से हमारा कपड़ा बच्चा हुए है और इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे देखिए इस तरह से और जो हम 36 और 36 से उपर की सिलवार निकालते हैं उसमें हम बैल्ट आठी इंच की रखते हैं लेकिन इसमें हमने जो बोड़े और कलिया और जो हमाई गोलिक कदी और गोटे होते हैं उसमें हमें एक इंच बढ़ाते हैं वैसे हमें 31 ले रखना था 31 लेकिन इसमें इसमें ने 32 लिया हुए है आसम्यूसी के अंसार से हम घटाते बढ़ाते हैं और इसमें हम जो बैल्ट की लंबाई है वह हम 7 इंच की रखेंगे इस तरह से करते हैं साथ-साथ इंच को निशान लगाएं गया है तो यह देखिए हमारी 18 इंच की चोड़ाइक है और हमें यह साथ भीस मेरे दे रिखी क्योंकि हमें 25े रखना है हुए उससे हमें घटाव में हटर ऋपड़े को रखना है तो यह देखिए हमने सिदाई का कपड़ा इसके उपर रखते वे आदा आदा इंच रखवा है और साड़े बीस इंच हम इसको इस तरही से देंगे क्योंकि यहां पर भी आदा इंच हम इस लाएके दें चाहिए और इसकी हम कटिंग कर देंगे तो यहां पर एक बारिक शिलाई लगाएंगे और इस तरह से पकड़ते वे और यहां पर एक बारिक शिलाई लगाएंगे तो यह देखिए हमने दोनों ही अपनी जो शदवार की गुड़ी और गोटे हैं ही है इस तरह से करके हम इंडियामने इनमे सळाई लगा लगाली है अब जो दो कत्री हैन वह हम इस साइट जोड़ेंगे इस तरह उस इस तरह से इनको हम जो कली है हम इसके साथ चोड़ देंगे और जो यह वाली कली है हम इसको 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 इसके साथ चोड़ देंगे तो इस तरह हम इन दोनों कल्ई को इनके साथ यह हमारे गोड़े हैं और यह हमारी दो दो कल्ई है तो कार गोड़े हैं मैं तो समसे पहले हम स्लिप करते हैं तो देखिए कान सी हमने यह हमने बारिक सलाई लगाई और यह हमने कलीस के साथ जोड़ दिया तो दोनों ही हमने इस तरह से हमने को जोड़ दिया है अब सबसे पहले जो यह सलाई आसंकी हम दोनों तरह यह लगाएंगे अधर भी और यहां भी और उसके बाद हम अपने फिर डालने शुरू करेंगे इस डबल सलाई हमने दोनों आसंका दोनारी गोशेयर का लगाएंगे तो यह देखी हमने अपने इस तरह से आसन पर शिलाई लगा लिएयर, अब सबसे पहले हैं पीछे की दयें हmetal जालेंगे पिछे की प्लेट नमी हम्मेड़ज से करने मैं तरह समय प्लेट को व्म पीछे की तरफ इस लुक हम Sat Kei का उसे पाले में पेखे की तरफ पीछे की तरफ से पहले हम चादीस लीज बट बड़े और 20 तौ दस लिजू निचन क genome तो हमार होगा साड़े ग्यारा तो साड़े ग्यारा पर एक निशान हम पीच के आसन से यहां पर लगाएंगे और एक निशान हम साड़े ग्यारा पर यहां लगाएंगे तो कितनी भी वैल्टोस में हमें तेर्ड इंच फिलस करके और इस तरह से हमें दोनों तरफ अपने आसन स क्ते हमें सब्सक्राफ प्लेटे रुख पहना है, लिए यह में 12 सासरी तक करक देंगेашंगे box यह यहां सब्सक्राइब सनी निषान असमें उंच्ट घना में 24 किस निषान है शल्डात एक प्लेटे थे अर्टे से 8 इंच देर्टे इस 8 प्लेटे एक आयो ंटे है तो यह सभी इस तरह से प्लेटे हम उस निशान तक साड़े आठ इंच के अंदर लवानी है और यह देखिए साड़े आठ इंच के अंदर हमने सभी अपनी प्लेट उस निशान तक पूरी कर दी है अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से प्लेट डालनी है उस निशान तक हमें साड़े आठ इंच के अंदर यह सभी प्लेटे डालनी है तो बिच के आशन से हमें इन प्लेटों का हमने जो यह प्लेटे है इनको हमने इस अईड किया तो यह देखे दोनों तरफ हमने साड़े या ठाट इंच के अंदर आगी के तरफ से देटे अपनी उस निशान तक पूरी टाल दी है और आप सबसे पहले हम इसकी बैल्ट तयार करेंगे और इस तरीके से हम आगे जो नाड़े या डोरी डालते हैं ये चिरिया बनाएंगे और थोड़ा कपला अंदर मुलते हैं हम इस तरीके से अपने देखे को तयार करेंगे किनारी किनारी पर इंचाल देखेंगे और ये देखें बैल्ट भी हमने तयार कर दिया अब इसको हम अपनी सलवार के साथ जोड़ेंगे अब ये देखें पीछे के तरह हम इसमें इस तरह से कट लगाएंगे और जो हमने पीछे प्लेट डाली थी उसके साथ इस कट को हम इस तरह से मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे ये देखें और ये देखें ये पूरे बीच के साथ हमारे प्लेट के साथ जो आगे की हमारी सिलाई है वो पूरे इसके साथ मिल रहे है चिडिया वाली साइड के सा अब हम इसमें पूरी में पैल्ट में जोड़ देते हैं बैल्ट पर पूरी मिलाकर हमें जोड़ते में चलना है और ये देखी बैल्ट हमें लगा कर त्यार कर ली है इस तरीके से अब आप हम इस पर एक दबी विसलाई पैल्ट के उपर लगाएंगे और यह दिखे तब ही हुई स्लाइपे हमने इस पर बैल्ट पर अपनी लगाती है और अब हम सलवार की जो मोरी हो तियार करेंगे तो सबसे पहले पॉम को इस तरह रखे हम कपड़े को इसके ऊपर दोनों तरह से फोल्ड करके एक कच्छी स्लाइप के ऊपर लगाएंगे और दोनों तयार कर लिएब अब हम इसको हमस्लोर के साथ होड़े की तो दिके सबसे पहले हमने अपनी पैतिस इंच की तैयARA नमबाई पर निशान लगा या तो यह निशान हमने लगा हे और यह बीच में मार के दिया है ऐसे ही हमने अपनी जो सलवार की फोर में उस पर भी हमने निशान लगाया है तो बीच के निशान को इस बीच के निशान के साथ में जाते हुए हम सलवार की मौरे को जोड़ेंगे झाल जाते हुए हम जाते हुए हम जाते हुए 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 कर दो लाज बाज़ कर दो कि रखब लाज़ कर दो कि दो राज़ है तो कि अंट यह तो देखे मौरी हमने त्यार कर दिया उसाड़े-पाचस की मोरी का निशान लगा कर हम सलवार की जो रांड्स लाइं होते हैं वह लगाएंगे तो यह साड़े-पाचस काम मोरी का निशान लगा कर अब इस तरह से ओ कि और आसन के सलाई हमारी पूरी इस तरह से मिली होनी चाहिए आपस में दोने सलाई और उसके बाद हमें सलाई सीधी लगाएंगे कर दोने सलाई को लगाएंगे उसी सलाई के उपर दोपारा से हम इसको पक्की करकी सलाई को लगाएंगे तो देखे फिरन इसको कि स्टरिश्टे बाई इसकी आसान तरीके से दो मिटर कपड़े में से सल्वार की कटिंग भी किया और इसकी स्टिश्टिंग भी है देखिए बैल्ट वागे रहे हमने कितने अच्छी तरीके से इसको लगाई है और इसकी प्लेटे भी साइट लिर कपड़े में बनाई है इसको तो यह देखिए कितनी अच्छी लग रहे है बनने के बाद इस तरह से कहीं सल्वारे मेंने कपड़े के एकोर्डिंग उसकी कटिंग और स्टिश्टिंग की हुई है तो सिम्पल भीना बैल्ट की सल्वार की भी मैंने वीडियो अप्लोड की करने की सल्वार करेंग ऐसी माली से मुड़र की साथ लौ तो आप हमारी बीडियो पसंद आही ओ तो आई को शीर जणूर करें हमारी चैनल को सबस्क्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यावाद झाल झाल